दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके BSc 1st year Botany के सेकंड पेपर ब्रायोफाइटा से जुड़े हुए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जेनरा Riccia के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Riccia से जुड़े हुए इसके classification, habitat, external and internal structure of thallus के बारे में। और हमारा वीडियो बाइलिंगुअल होगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं Riccia के क्लासिफिकेशन के साथ, जिसे हम सिस्टमेटिक पोजीशन भी कहते हैं। तो इसका डिवीज़न है ब्रायोफाइटा, क्लास है हिपैटोकॉप्सिडा, ऑर्डर है मार्केंसियल्स, फैमिली है रिक्सिएसी और जीनस है Riccia. आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके हैबिटेट के बारे में। Genus Riccia has about 130 species occurring mostly in foot hills of Himalaya. तो जो Riccia की अधिकतर जो जातियाँ होती हैं वो जनरली जो हिमालयन रीजन है उसके फुट हिल्स यानी कि नीचे वाले रीजन में पाई जाती हैं और Riccia की लगभग 130 जातियाँ ज्ञात है। Riccia robusta, Riccia crystallina, Riccia ciliata, Riccia gangetica, Riccia discolor are common species. तो ये सभी Riccia की बहुत ही कॉमन स्पीसीज है। Riccia fluitans is the only aquatic species of Riccia. It remain floating on over और अंडर द वाटर सरफेस। तो Riccia की केवल एक ऐसी स्पीसीज है जो कि एक्वेटिक है और उसका नाम है Riccia फ्लूटेंस, और यह जनरली पानी के सरफेस पे या पानी के अंदर तैरते हुए आपको मिलता है। तो याद रखिएगा जो Riccia फ्लूटेंस है Riccia की एकमात्र एक्वेटिक जाति है। तो आप वीडियो के राइट साइड में Riccia फ्लूटेंस के स्ट्रक्चर को देख सकते हैं और यह अपने आप को एक्वेटिक कैरेक्टर के लिए अडाप्ट करता है। तो आप फिगर में Riccia फ्लूटेंस को देख सकते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इनके एक्सटर्नल फीचर के बारे में। Gametophyte plant body is prostrate, flat, rosette like, dorsi ventral. तो इनका जो गैमेटोफाइट प्लांट होता है, उनकी प्लांट बॉडी जो होती है वो चिपटी होती है, रोसेट मतलब कि थाली नुमा होती है, और चपटे होने की वजह से ये दो पार्ट में डिवाइड होता है, डॉर्सल और वेंट्रल। तो जो ऊपर का रीजन होता है उसको हम बोलते हैं डॉर्सल और जो नीचे का रीजन होता है उसे बोलते हैं हम वेंट्रल। तो नीचे आप फिगर में रोजेट लाइक कॉलोनी देख सकते हैं Riccia के। Thallus dichotomously branch and light green in colour. तो इनकी जो thallus होती है आप देखते हैं इसमें फिगर में देख सकते हैं द्विशाख बने होते हैं जिसको बोलते हैं डाइकोटोमसली ब्रांच, और इनका जो कलर होता है हल्का हरा होता है। The thallus is thick in the middle and become thin toward the margin. तो thallus के जो मिडिल वाला रीजन होता है वो मोटा होता है और किनारों पर पतला होता है। The terminal O R R apical notch at apex is present.
तो आइए मैं आपको डाइकटमसली ब्रांच और एपिकल नोच समझा देता हूँ। तो जैसे ये थैलस है, अब ये दो पार्ट में डिवाइड हुआ। अब ये जो दो पार्ट डिवाइड हुए वे फिर से ऊपर जाकर दो पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं। इसी को हम बोलते हैं डाइकटमस ब्रांचिंग। तो थैलस में इसी तरह की ब्रांचिंग होती है। अब जो ये प्रत्येक टिप है, तो इस प्रत्येक टिप पर जहाँ पर थैलस ख़त्म होता है उसी को हम बोलते हैं एपिकल नॉच। ये गड्ढे के समान जो संरचना आपको दिखाई दे रही है यही है एपिकल नॉच। और आप फिगर में भी लेफ्ट साइड देख सकते हैं एपिकल नॉच को। तो जैसा कि मैंने बताया था कि ऊपर की ओर डॉर्सल होता है और नीचे की ओर वेंट्रल होता है, तो डॉर्सल सरफेस पे आपको स्पोरोफाइट दिख रहे होंगे। तो स्पोरोफाइट क्या होते हैं, जब मेल और फीमेल गैमेट फ्यूज़ करते हैं और स्पोरोफाइट बनाते हैं, और ये जो स्पोरोफाइट होते हैं डॉर्सल सरफेस पे जो आपको मार्जिन दिख रहा है, इन्हीं गड्ढों में ये पाए जाते हैं। और वेंट्रल साइड में यानी कि नीचे की ओर आपको हेयर लाइक प्रोजेक्शन दिख रहा होगा जिसे हम बोलते हैं राइजॉइड्स। तो आइए देखते हैं कि हम डॉर्सल और वेंट्रल सरफेस पे क्या डिफरेंस है और क्या-क्या स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। तो यदि हम बात करें डॉर्सल सरफेस की, तो डॉर्सल सरफेस पे आपको मीडियन ग्रूव या फिर फरो दिखाई देगा, जिसे मैंने बताया था अभी पीछे की ओर गड्ढा। तो आप फिगर में भी राइट साइड देख सकते हैं कि आपको थैलस में बीच-बीच में गड्ढेनुमा संरचना दिखाई दे रही होगी। आप नीचे की ओर भी देख सकते हैं कि आप देख रहे हैं ये थैलस है जिसमें डॉर्सल व्यू दिखाई दे रहा है और बीच में गड्ढेनुमा संरचना दिख रही है, और यही है फरो या फिर median groove. Sex organs are also present on this surface. तो जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, चाहे वो मेल और फीमेल हो, तो यहाँ पे मेल को बोलते हैं एंथ्रीडिया और फीमेल को बोलते हैं आर्चेगोनिया। तो ये भी आपके डॉर्सल सरफेस पे ही पाए जाते हैं। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं वेंट्रल सरफेस की। तो वेंट्रल सरफेस की जो स्ट्रक्चर होती है थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्केल्स की। Violet colour, multi cellular but one celled thick. तो जो स्केल होते हैं वो वायलेट कलर के होते हैं, बैंगनी रंग के होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं, लेकिन एक सेल की मोटाई के होते हैं। आप यहाँ पर फिगर में नीचे की ओर देख सकते हैं, यहाँ पर स्केल आपको दिखाई दे रहा है। तो जैसा कि मैंने बताया था वायलेट कलर के होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं, लेकिन एक सेल मोटाई के होते हैं। One to two row of scale are present toward the border of thallus. तो जो ये स्केल होते हैं वो वेंट्रल सरफेस में थैलस के जो किनारे होते हैं उनमें एक या दो रो में पाए जाते हैं। तो जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं कि आपको मार्जिन पर ये स्केल दिखाई दे रहे होंगे। तो बात करें हम इन स्केल का फंक्शन क्या होता है। Function of scale is to protect the young growing point. तो ये जो स्केल होते हैं थैलस के जो यंग ग्रोइंग पॉइंट है उनको प्रोटेक्ट कर। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं राइजॉइड्स के बारे में। Two type of rhizoid, tuberculate and smooth walled are present in the central region of the thallus. तो जो थैलस होता है, थैलस के वेंट्रल रीजन में उसके सेंटर वाले भाग में दो तरह के राइजॉइड पाए जाते हैं। एक होता है स्मूथ वॉल्ड और दूसरा होता है ट्यूबरकुलेट।
तो जैसे कि ये thallus है, thallus का नीचे वाला भाग जो वेंट्रल सरफेस है और ये बीच में क्या है, हल्का सा फुला हुआ होता है। तो ये जो सेंट्रल रीजन है यहीं पर आपको राइजॉइड मिलेंगे, ठीक है। अब जैसा कि मैंने बताया था कि राइजॉइड जो होते हैं टू टाइप्स के होते हैं, एक होता है ट्यूबरकुलेट और दूसरा होता है स्मूथ वॉल्ड। तो स्मूथ वॉल्ड क्या होता है, तो अंदर की ओर जब आप देखेंगे राइजॉइड के लेयर जो होती है स्मूथ होती है, तो उसे हम बोलते हैं स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड, जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं लेफ्ट साइड। जबकि जो ट्यूबरकुलेट होते हैं तो उनके अंदर की जो वॉल होती है वो रफ होती है, तो ऐसे राइजॉइड को हम बोलते हैं tuberculate rhizoid. The smooth walled rhizoids are unicellular, hyaline and fine hair like structure. तो जो स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड होते हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, हाइलाइन स्ट्रक्चर होती है और ये पतले बालनुमा संरचना के दिखाई देते हैं। Tuberculate rhizoid are also unicellular but some peg like in growth rise in the lumen of cell of this rhizoid. तो जो ट्यूबरकुलेट होते हैं ये भी यूनिसेलुलर होते हैं, परंतु जो अंदर की ओर स्पेस होता है उनमें कुछ पेग लाइक आउटग्रोथ बन जाते हैं। जैसा कि फिगर में आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ अंदर की ओर क्या है, आपको पेग लाइक यानी कि आउटग्रोथ दिखाई दे रहे हैं, इसीलिए इन्हें हम बोलते हैं tuberculate rhizoid. The function of rhizoid are absorption and fixation. तो राइजॉइड का काम होता है कि वाटर को एब्जॉर्ब करना और thallus को सबस्ट्रेटम से चिपकाए रखना यानी कि फिक्स रखना। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इनके इंटरनल स्ट्रक्चर की, यानी कि एनाटॉमी ऑफ गैमेटोफाइट। तो जो मेन प्लांट होता है वो गैमेटोफाइट होता है। अगर हम इसके VTS यानी कि वर्टिकल ट्रांसवर्स सेक्शन को देखें तो VTS का मतलब होता है वर्टिकल ट्रांसवर्स सेक्शन। तो अगर हम इसके वर्टिकल ट्रांसवर्स सेक्शन को देखें तो इसमें टू डिस्टिंक्ट रीजन आपको दिखाई देंगे, दो पार्ट दिखाई देंगे। फर्स्ट जो अपर पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं फोटोसिंथेटिक रीजन और जो नीचे वाला पार्ट होता है उसे हम बोलते हैं लोअर स्टोरेज रीजन। तो आप फिगर में देख सकते हैं कि जो अपर पार्ट है वो है आपका फोटोसिंथेटिक रीजन और जो नीचे वाला पार्ट है वो है स्टोरेज रीजन। तो नीचे फिगर में आप देख सकते हैं कि ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये ग्रीन कलर पार्ट होता है क्योंकि इसमें पिगमेंट पाए जाते हैं यानी कि क्लोरोफिल पाया जाता है, जिसके कारण ये रीजन जो होता है फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक रीजन कहलाता है और जो नीचे वाला जो पार्ट है ये कहलाता है स्टोरेज रीजन। तो फोटोसिंथेटिक रीजन के जो सेल होते हैं वो क्लोरोफिलस होते हैं, जबकि जो स्टोरेज रीजन के सेल होते हैं वो पैरेन्काइमेटस होते हैं। तो यदि हम thallus को ऊपर से देखें तो हमें एयर स्पेस दिखाई देंगे, कुछ इस तरह से आप फिगर में देख सकते हैं, कुछ आपको बीच-बीच में एयर स्पेस दिखेंगे। एयर स्पेस इसलिए दिखते हैं कि जो सेल होते हैं वेल अरेंज होते हैं और उन सेल के बीच गैप होता है और वही गैप होते हैं एयर चैनल। तो आप फिगर में देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है एयर चैनल, क्योंकि जो सेल है उन सेल के बीच में क्या आपको है गैप दिखाई दे रहा होगा और यही गैप क्या कहलाता है, एयर चैनल कहलाता है। तो इनका जो ऊपरी सेल होता है जिसे हम बोलते हैं अपर एपिडर्मल सेल, ये कलरलेस होते हैं।
तो बात करें हम लोअर रीजन की यानी कि वेंट्रल सरफेस की, तो यहाँ पर आपको स्मूथ वाल्ड और ट्यूबरकुलेट दोनों तरह के राइजॉइड दिखाई देंगे। इसके अलावा आपको मल्टी सेलुलर स्केल दिखाई देंगे जो कि वन सेल थिक होते हैं, जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था। तो ये स्केल पाए जाते हैं। तो आइए बात करते हैं हम फोटोसिंथेटिक रीजन की। Situated on the upper और dorsal surface of the thallus and consist of loose green tissue also known as assimilatory region. तो जो फोटोसिंथेटिक रीजन होता है वो ऊपर की ओर यानी कि डार्सल सरफेस पर पाया जाता है और इसमें जो thallus होते हैं वो लूजली ग्रीन टिश्यू के बने होते हैं और इस रीजन को हम एसिमिलेटरी रीजन के नाम से भी जानते हैं। It consist of a layer of epidermis, many air pore, air space और air chamber and many one cell thick vertical row of chlorophyll containing cell. तो जो फोटोसिंथेटिक रीजन होता है उसमें अनेक लेयर एपिडर्मिस सेल के पाए जाते हैं, जिसमें कि एयर पोर या फिर हम कह सकते हैं एयर स्पेस या फिर एयर चैम्बर होते हैं। तो इस तरह से कई सेल जो होते हैं वर्टिकली अरेंज होते हैं जिसमें कि क्लोरोफिल पाए जाते हैं और इन सेल के बीच में गैप पाए जाते हैं जिसे हम एयर स्पेस या फिर एयर पोर या फिर हम एयर चैम्बर कहते हैं। In the cell of vertical row are present many discoid chloroplast. तो ये जो वर्टिकल सेल होती है इसमें डिस्कॉइड यानी कि डिस्क लाइक क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। In between this vertical row are present air space और एयर चैम्बर। तो जैसा कि मैंने बताया था कि इन वर्टिकल सेल के बीच में एयर स्पेस या फिर एयर चैम्बर पाया जाता है। Upper most cell of this vertical row of chlorophyll containing cell remain devoid of chloroplast and thus form a hyaline discontinuous layer of upper epidermis. तो जो ये वर्टिकल सेल है, तो वर्टिकल सेल में जो सबसे ऊपर की जो कोशिका होती है, सेल होती है, जिसे हम बोलते हैं अपर एपिडर्मिस, इसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता और क्लोरोप्लास्ट न पाए जाने की वजह से ये कलरलेस होते हैं। तो आप देख सकते हैं ऊपर जो सबसे सेल है वर्टिकल रो पे, उसे हम कहते हैं upper epidermis. Continuity of the upper epidermis broken by many air pores. तो जैसा कि मैंने बताया था कि जो अपर एपिडर्मिस है ये कंटिन्यूअस नहीं होती, ये एयर स्पेस के द्वारा यानी कि एयर पोर के द्वारा ब्रेक हो जाती है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं स्टोरेज रीजन की। Situated on the lower और vertical surface of the thallus and consist of colourless cell. तो जो स्टोरेज रीजन होता है ये नीचे की ओर यानी कि वर्टिकल सरफेस पे पाया जाता है और ये जो रीजन होता है यह कलरलेस होता है। तो ये जो होते हैं कलरलेस सेल के बने होते हैं यानी कि ग्रीन कलर के नहीं होते। Cells are closely packed and parenchymatous. तो इनके जो सेल होते हैं क्लोजली पैक्ड होते हैं और ये जो सेल होते हैं उन्हें हम बोलते हैं parenchymatous cell. Cell contain starch and without intercellular space. तो इनके जो सेल होते हैं यानी कि जो नीचे वाले स्टोरेज रीजन होते हैं उनमें स्टार्च इकट्ठा होता है, इस वजह से इन्हें स्टोरेज रीजन बोलते हैं और इनमें सेल के बीच में स्पेस यानी कि इंटरसेलुलर स्पेस नहीं पाया जाता। The lower most cell of this region form a regular lower epidermis from which arise scale and rhizoid. तो इसका जो लोअर मोस्ट सेल रीजन होता है जिसमें कि जो लोअर एपिडर्मिस होते हैं इन्हीं से स्केल और राइजॉइड का फॉर्मेशन होता है। तो जो लोअर मोस्ट पार्ट होता है वो एपिडर्मिस रीजन का बना होता है और इसी से स्केल और राइजॉइड निकलते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। अगले पार्ट में हम Riccia से जुड़े हुए इसके रिप्रोडक्शन के बारे में जानेंगे। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।